एक्सेल के इंटरफेस में जब हम काम करते हैं, जो language उस इंटरफेस में हमें दिखाई देता है, जो रिबन एरिया है, जो हमारा टैब्स है, जो हमारा हेल्प एरिया है, जो हमारा बटन्स है, वो सारे जो language है वो बाय डिफ़ॉल्ट इंग्लिश होता है। अगर उस इंग्लिश language को हमें change करना है तो हम कैसे change करेंगे, आज हम वीडियो के इस मॉड्यूल में बात करेंगे। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। एक्सेल के ऑप्शन डायलॉग बॉक्स में जाने के लिए हमें एक्सेल का जो ऑप्शन डायलॉग बॉक्स है उसको ओपन करना पड़ेगा। उसको ओपन करने के लिए हम ऑल्ट एफ टी शॉर्टकट की जो है यूज़ करते हैं, नहीं तो हम फाइल में जाके भी ऑप्शन डायलॉग बॉक्स को ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें जो language का ऑप्शन दिखाई दे रहा है हम उस पर क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करते ही हमारे सामने language ऑप्शन के अंदर आने वाले तीन ऑप्शन मेनली दिखाई देगा। सबसे पहला जो ऑप्शन है choose editing language. Choose editing language के अंदर जब हम एक्सेल में डाटा एंट्री करते हैं, जो हमारा डिक्शनरी है, जो हम ग्रामर चेकिंग करते हैं, स्पेल चेक करते हैं या शॉर्टिंग का जो ऑप्शन हम यूज़ करते हैं, वो जो सारे language है वो सारे language बाय डिफ़ॉल्ट इंग्लिश है। अगर इंग्लिश language को हमें change करना है तो हम कैसे कर सकते हैं, यहाँ पे हमें सारे ऑप्शन मिल जाएगा। तो हम आगे इसके बारे में डिटेल्स में बात करेंगे। जो सेकंड ऑप्शन है वो है choose display and help language. जो डिस्प्ले होता है, जो इंटरफेस के अंदर जो भी हमें डिस्प्ले दिखाई देता है, जैसे कि रिबन एरिया है, हमारा बटन्स है, टैब्स है और जो हेल्प का जो language है, वो सारे जो language है बाय डिफ़ॉल्ट इंग्लिश होता है। वहाँ पे भी हम अगर language change करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, हम इस मॉड्यूल में बात करेंगे। जो थर्ड ऑप्शन है वो है चूज स्क्रीन टिप्स language. जो हम एक्सेल का जो रिबन एरिया है, जो भी कॉमन हमें रिबन एरिया के अंदर दिखाई देता है, अगर हम हमारा जो माउस है उस माउस को अगर हम उस कमांड के ऊपर लेके जाएंगे तो हमारे सामने उस कमांड के रिगार्डिंग सारे डिटेल्स हमें दिखाई देगा। उस कमांड का नाम क्या है, हम इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं, वो सारे जो language है वो बाय डिफ़ॉल्ट इंग्लिश होता है। अगर हमें कुछ और language में उस चीज़ को देखना है तो हम यहाँ पे change कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट जो इंग्लिश है, लेकिन हमें यहाँ पे दो ऑप्शन और मिल जाएगा, फ्रेंच और स्पेनिश। इस दो language को छोड़ के और भी language हमें अगर यूज़ करना है तो हम कहाँ से ला सकते हैं, हम आज इस वीडियो में बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे choose editing language. Choose editing language के अंदर हम कैसे हमारे जो एडिटिंग language है, जो हम डाटा एंट्री करते हैं, जो भी हम टेक्स्ट एंट्री करते हैं, उस language को हम कैसे change कर सकते हैं, यहाँ पे हम बात करेंगे। यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट जो है इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट का जो language है, जो ऑफिस का डिफ़ॉल्ट language है वो ऑलरेडी सेट है। अगर हम उस language को change करना चाहते हैं तो हम नीचे दिए गए जो एक ड्रॉप डाउन एरो है वहाँ पे क्लिक करके हम language को सिलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पे बांग्ला इंडिया को सिलेक्ट करेंगे, करके ऐड पे क्लिक करेंगे तो बांग्ला इंडिया जो language है हमारे जो डिस्प्ले डायलॉग बॉक्स है वहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे हम इसका जो कीबोर्ड लेआउट है उसको हम नेट से इजीली डाउनलोड करके हम हमारे सिस्टम में सेव कर सकते हैं। अगर उसका प्रूफिंग मतलब इसका जो डिक्शनरी, उसका जो स्पेलिंग चेक का ऑप्शन है उसको अगर हमें डाउनलोड करना है तो हम जो ऑफिस का जो ऑफिशियल साइट है वहाँ पे हमें जाना पड़ेगा। वहाँ पे जाने के लिए हम यहाँ पे नॉट इंस्टॉल पे क्लिक करके जो ऑफिस का ऑफिशियल साइट है वहाँ पे पहुँच सकते हैं। लेकिन इसके लिए हमें हमारे ऑफिस का जो अकाउंट है वो होना ज़रूरी है। इसके बाद हम बात करेंगे जो हमारा सेकंड ऑप्शन है choose display and help language. Excel interface के अंदर जो भी हम कॉमन्स ये ऑप्शन देख पाते हो सारे इंग्लिश language में है। अगर हमें उस कॉमन का जो language है अगर हमें उसको change करना है या जो हम हेल्प देख पाते हैं, कोई भी अगर हमें हेल्प चाहिए एक्सेल के अंदर कोई भी ऑप्शन यूज़ करने के लिए, वो जो हेल्प का language है अगर हमें उसको change करना है तो कैसे करेंगे, यहाँ पे हम बात करेंगे। सेकेंड ऑप्शन के बारे में बात करें वो है choose display and help language. यहाँ पे हम एक्सेल इंटरफेस के अंदर जो रिबन एरिया है या नीचे जो भी language हम कमांड्स का ऑप्शन का देख पाते हैं वो है इंग्लिश। अगर हमें उस इंग्लिश language को change करना है जो डिस्प्ले language है तो कैसे कर सकते हैं, यहाँ पे हम बात करेंगे। जो हमारा हेल्प language है, अगर हमें एक्सेल के अंदर काम करने के दौरान कुछ हेल्प चाहिए, उसका जो language है अगर उस language को भी हमें इंग्लिश से किसी दूसरे language पे change करना है तो कैसे कर सकते हैं, यहाँ पे हम बात करेंगे। तो अगर हम देखें तो डिस्प्ले language जो है by default match Microsoft Window होता है और जो हेल्प language है वो भी मैच डिस्प्ले language जो डिफ़ॉल्ट language है उसमें होता है। अगर हमें इस दोनों language को change करना है तो हम कैसे कर सकते हैं, यहाँ पे हम बात करते हैं। तो इस language को change करने के लिए हमें जो ऑफिस का जो ऑफिशियल साइट है वहाँ पे जाना पड़ेगा। वहाँ पे जाने के लिए नीचे जो लिंक हम देख पा रहे हैं how to I get more display and help language from office dot com, वहाँ पे हमें क्लिक करना पड़ेगा। वहाँ पे क्लिक करते ही हम जो ऑफिस का जो ऑफिशियल साइट है हम वहाँ पे पहुँच जाएंगे। हम अकाउंट पे साइन इन करके उस language को सिलेक्ट करके यहाँ पे ला सकते हैं। ला के इसको डिफ़ॉल्ट language सेट करेंगे तो हमारा जो डिस्प्ले language है जैसे कि बटन हो, टैब्स है, वो सारा language जो है उस language में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर हमें हेल्प language को भी change करना है अलग से तो हम यहाँ पे हेल्प language का भी यूज़ कर सकते हैं। ऑफिस के साइट से हम जो भी language आप सिलेक्ट करेंगे यहाँ पे आ जाएगा। इसको हम एज ए डिफ़ॉल्ट सेट करके उस हेल्प language को भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं।
जो थर्ड ऑप्शन है वो है choose screen tips language. Screen tip language के अंदर जो हम एक्सेल के रिबन एरिया में जो ऊपर जितने भी हमारा कमांड्स है, जितने भी ऑप्शन है, अगर उस ऑप्शन के ऊपर हम हमारे माउस बटन को लेकर जाएंगे तो उस कमांड के बारे में एक डिस्प्ले बॉक्स ओपन हो जाएगा। उस डिस्प्ले बॉक्स के अंदर उस कमांड का नाम, उस कमांड को कैसे हम यूज़ कर सकते हैं, सारा डिटेल्स इंग्लिश language में हमें दिखाई देगा। जैसे कि मैं अगर मेरे माउस बटन को रैप टेक्स्ट के ऊपर लेके जाऊंगा तो रैप ये जो कमांड है, ये कमांड का नाम जैसे कि रैप टेक्स्ट हमें दिखाई दे रहा है इंग्लिश में, और इस कमांड को हम कैसे यूज़ कर सकते हैं वो सारे डिटेल जो है, इसका जो language है हमें यहाँ पे इंग्लिश में दिखाई दे रहा है। अगर हमें इस language को किसी दूसरे language पे change करना है तो हम यहाँ से कर सकते हैं। जैसे कि ऑल्ट एफ टी प्रेस करके हम language में जाएंगे, language में क्लिक करके जो स्क्रीन टिप्स का language है वहाँ पे हम language, जो दो language है ऑलरेडी फ्रेंच और स्पेनिश, हम यहाँ पे फ्रेंच को सिलेक्ट करते हैं। फ्रेंच को सिलेक्ट करके अगर ओके करेंगे, ओके करने के बाद एक बार हमें एक्सेल को जो या ऑफिस के अंदर अगर आपने एक्सेल, वर्ड या कोई भी सॉफ्टवेयर ओपन करके रखा हुआ है, सारे को एक बार बंद करना पड़ेगा। बंद करके अगर दोबारा ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद जो हमारे सामने जो स्क्रीन टिप्स language होगा वो फ्रेंच में कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे कि हम यहाँ पे देख पा रहे हैं रैप टेक्स्ट, तो इसका जो language है अभी फ्रेंच में कन्वर्ट हो चुका है। जैसे हम यहाँ पे देख पा रहे हैं जो language है पूरा फ्रेंच में कन्वर्ट हो चुका है। तो हम एक्चुअली बेसिकली इसको change नहीं करते क्योंकि हमें हमेशा इंग्लिश में काम करना होता है, तो हम इसको by default match display language जो ऑफिस का language है उसमें change कर दिया है। लेकिन हमें एक बार एक्सेल को दोबारा यहाँ पे बंद करना पड़ेगा। बंद करके दोबारा ओपन करेंगे तो वो language जो है बाय डिफ़ॉल्ट जो ऑफिस का language है उसमें कन्वर्ट हो जाएगा। तो हम देख पा रहे हैं यहाँ पे जो language है दोबारा कन्वर्ट हो चुका है। तो आज की जो MODULES है, MODULES के अंदर हमने कवर कर लिया है language option के बारे में। आने वाले वीडियो में हम कवर करेंगे एक्सेल के एडवांस्ड ऑप्शन के अंदर आने वाले बहुत सारे ऑप्शन के बारे में। देखते रहिए digital Express.